एक बड़ी खबर आपको देते हैं हर्यानस ये बड़ी खबर सामनी आ रही है जहां पर भार्टी जन्ता पार्टी की पहली लिस्ट जारी होने के बाद बीजेपी नेताओं के स्तीफे का सिल्सला सा चल पड़ा है बीजेपी से रतिया से पूर्व सांसर सुनीता दुगडल का टिकट कार दिया बीजेपी ने वहें टिकट करटने से नाराज होकर लक्षमर नापा ने पार्टी की प्राट्मिक सदस्ता से ही स्तीफा दे दिया है इसके अलावा बारड़ा से पूरो वधायक सुक्विंदर शोराण ने भी पार्टी को प्राट्मिक सदस्ता से स्तीफा दे दिया रंजी सिंग्चोटाला ने नायपसानी कैबिनेट से स्तीफा दे दिया सूत्रों की माने तो बीजेपी वेट और वोट की पोजिशन में है वो एक दो दिन में नाराज नेताओं का रुख करेगी पार्टी को उम्मीद है कि बहुत सारे नाराज नेता तीस्ती बार सत्ता में बापसी के पार्टी के बड़े उद्देश को देखने वे मान जाएंगे नाराजगी को दूर करने के लिए संग्ग और बीजेपी के स्थाने नेताओं को भी कि लगाया जायेगा इस तरह किरणेती तैयार की जारी है मुझे दिल्ली से सुच्छ से बहुत सी जयर में तों के फोन आई है आप समझे के बहुत बड़े नेताओं का सीमियर लिंकर सब और ने ज़िए भी लेंगे है तो मैं उनकी बहुत इंज़त करता हूँ है रंदीत हूं बड़ा मैचोड़ी से राजनीती करिया है जल्द बाजी में इमेजेट कोई फैसला आदमी देखते हैं संबन्द क्या है कैसे करना है पांत साल मैं इन लोगों के साथ हूँ है तो सोचके निरने अवश होगा आज ह हमारी बाची तो रही है देखिए एक कमल का फूल है एक व्यक्ति को मिलना है और पार्टी का निरने असरो पर ही होता है दरसल बीजेपी ने अपनी पहली लिस्ट में 90 में से 66 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया इस लिस्ट में कुछ हैं बातों पर नज़र डालते हैं जिस पर सबसे ज़ादा सियासी खीशतान हो रही है हर्याना में जो सबसे पहली चर्चा है वो है सीम नायव सिंग सैनी की सीट को लेकर नायव सिंग सैनी अभी तक करनाल से वधायक थे लेकिन अब उन्हें लाडवा सीट से चुनावी मैदान में उतारा गया है जो कुरुक्षेत्र लोग सभा में आती है लाडवा सीट से मौझूदा बधायक मेवा सिंग है जो कॉंगर्स से है ऐसे में सुरक्षत सीट की बजाए दूसरी सीट से सीम को टिकट देना चौकाने वाला है बीजेपी की पहली लिस्ट में 27 नए चहरे हैं जबकि 9 बधायकों का टिकट कार दिया गया है जिसमें तीन मंत्री भी शामल है वहीं बीजेपी ने दल बद्लियों का भी खासा ख्याल रखा है जेजेपी के तीन पूरो बागी बधायकों को टिकट दिया गया है पार्टी ने परिबारवात के नाम पर कई नेताओं के बेटे बेटियों को टिकट दिये हैं बंसिलाल की बहु किरन चौधरी हाल ही में बीजे पी में शामल हुई थी और पार्टी ने उन्हें राज्जी सभा भेज दिया अब बीजे पी ने किरन चौधरी की बेटी शूति चौधरी को तो शाम सीट से विधान सभा चुनाव में उतारा है। भजनलाल के बेटे कुलदीव विश्णोई भी बीजेपी में है और पार्टी ने उनके बेटे भवे विश्णोई को आदमपूर सीट से चुनावी मैदान में उतारा है दक्षन हर्याना में पकड़ रखने वाले सांसद राव इंद्रजीस सिंग अपनी बेटी आर्टी को टिकर दिलाने में काम्याब हो गया पूरो मंत्री सत्पाल सांगवान की बेटे सुनील सांगवान को चर्की दादरी से मैदान में उतारा गया है सत्पाल के बेटे सुनील सांगवान ने तीन दिन पहले ही जेल सुप्रेटेंडन की नौकरी छोड़कर बीजेपी ज्वाइन की थी सबसे बड़ी बात सुनी सांगवान उसी जेल में सुप्रेटेंडन थे जिनके वक्त में राम रहीम को छे बार पे रूल मिली जो से लेकर अकसत सियासत कोती रिखी है बीजेपी ने देश की सबसे अमीर महलाओं में से सावित्री जिंदल को टिकट नहीं दिया जिसके बाद अब खबरे आ रहे हैं कि सावित्री जिंदल निर्दली अचुनाव लड़ सकती है जो की हिसार की सीट से मैदान में उतर सकती है और बड़ी खबर इस वक्की नायब सानी की सीट बदलने को लेकर पूर्व डेपटी सियाम दुशन चौटाला ने तंज कता है दुशन चौटाला ने कहा है कि मुख्यमंत्री अब कटी पतंग हो गए है नायब सानी के सीट बदलने पर दुशन चोटाला के ये तंज आया है उन्होंने कहा है कि कटी पतंग हो गए है जो कट कर करनाल से लाडवा पहुंच गए है विरोधियों को मौका मल गया है तंज कर से जा रहे हैं माशो में शामारे संबाद्धाता जूच चुके हैं और जाद जानकारे के साथ हमाशो विरोधियों के तंज तो अपने जगा लेकिन ये बताईए ये बीजेपी छोड़ने बाले नेताओं में ऐसा लग रहा है होड से मच गई है अब क्या करेगी बीजेपी पार्टी की ये कोशिश है कि अगले एक दो दिनों में जो है इन नराज निताओं को मनाया जाए जिन्हों ने पार्टी की प्रात्मिक्स तक से स्टीफा दे दिया क्या है वो सांसद हो या मत्री हो रंजीत चोटाला को मनाने के लिए खुट उन्होंने भी बताया कि दिली स से बड़े निताओं के जो हैं उनको फोन आए हैं लिए नराज निताओं को मनाने में कितना सफल हो पाता है या नहीं अगर नहीं होता है तो इसका नुक्तान जरूर भार्टी जिन्दा पार्टी को होगा क्योंकि अगर मैंने 2019 के लोकसभा चुनाओं में 10 सीटे जीतने वा का अंतर है और अगर आप देखेंगे तो यह माना जाता है कि कॉंग्रेस जो है उसके पास जाट और डलिफ बॉट बैंक है और भारति जन्तापार्टी नौन जाट की पॉलिटिक्स करती है लेकिन भारते जन्तापार्टी निस बार तेरा जाट उमिद्वारों को उतारा भ पार्टी के अंदर कहीं न कहीं जो है भेदवाओं बाहर से आए लोगों को जो है वो टिकट जादा दिये जा रहे हैं अगर आप देखेंगे देविंदु सिंग बबली पिछले अपते शामिल होते हैं उनको चोहाना से जो है उमी जोहार बनाया जाता है राजकुमार कईले कर लेकर लगातार मंतं जारी है उनकों के गौणरों के लिस्ट को लेकर लगातार मंतंघक जारी है। अमेरिका का दौरा करना है, जिससे पहले पार्टी को नाम तै करना होगा, तमाम उम्मीदवारों के. मौस्मी सिंंग हमारी से बादधा जू चुकी है जानकारी के साथ मौस्मी क्या है अंदर के खबर? कैसे पीनदीघ अब्सक्रायां के पांच और समझारे की कोशच कर रही है और जो एक नाम है उसको चाटे की कटाई और चटाई में इतना लंबा वक्त लग गया है बताया है कि कई मौजूदा विधायक है जिनके ओपर EDK केसिस है उनका मामला पैंडिंग में चला गया है तो कई ऐसे सिते हैं जिनमें तीन तीन नाम हैं कई बीजेपी टर्णकोर्ट स उनको रोका गया राहूल गांडि में उनका स्टूटिन बैठा दिया तो ये डेडलाइन में बहुत छोटी है क्योंकि नामाइका शुरूर हो गया है राहूल गांडि का यूएस दोरा है और ऐसे में सब कमिटी के सामने बहुत बड़ी चुनोती है कि किस तरह से इसको कार् बहुत धन्यवाद मौसमी आपका इस पूरी जानकारी के लिए तो कॉंग्रेस पार्टी लगातार मंधन कर रही है आमादभी पार्टी के साथ सीख शेरिंग का फॉर्मूला क्या हो और विनेश वोकुकार्ट बजरंग कुनिया को लेकर क्या फैस्ता किया जाए जो भी जा कर रिसामने आगी आपको उसांगी